हेलो दोस्तो आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत शागत है आज मैंने बनाया है ये डोर में कि ये मैंने बोहती आशान तरीके से Byनाया है इसे बनाना बोहती आशान है इसमें ज्यादा time भी नहीं लगता देखिए एक पत्ती मैंने तो ये आदी कली मैंने इस तरीके से ये बनाई है इसमें नीला कलन नहीं लगाया है क्योंकि आप देख सकेंगे इस तरीके से ये वाली कली गई है और फिर ये वाली देखिए किस तरीके से ये बना हुआ है आप मेरी पूरी वीडियो देखेंगी तो आप सिख जाएंगे बहुत ही सुन्दर सा प्यारा सा ये डोरमेट बहुत ही जल्दी बनके तयार हो जाता है पीछे की साइट से इस तरीके से धागा हमारा साथ ही साथ सलते हैं तीनों धागे और इधर की साइट में देखिए किस तरीके से ये पत्तियां चमकती हैं चलिए से बनाना स्टाइट करते हैं आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ तीन साडियों वाला डूर मेंट जो टोटल तीन साडियों से आप कितना भी बड़ा बना सकती हैं देखिए यह मैं आपको तीस फंदे का बना कर दिखाऊंगे आप चाहे तो 40 फंदो का 50 फंदो का 6 फंदो का भी बना सकती हैं देखिए मेरे पास यह नोलम्मर की सिलाई हैं आप देखिए नोलम्मर की सिलाई ले और आप मेरी तरह अपने डूर मेंट को बनाएं कि उसके लिए देखिए पहले क्या करेंगे नोच लगाएंगे एक स्राइय में in कि देखे एक स्राइय में मैंने ये को रॉआ लेँ कैसे फंदे डालेंगे मैं आपको बताती हूं देखिए पहले मैंने नोच लगाई है फिर इस तरीके से फंदों को डालेंगे ऐसे तीस फंदे डालेंगे इसी तरीके से चाहे आप चितना बड़ा बनाना चाहती है उतने फंदे डालें मगर मैं तीस फंदों को आपको बना प्रक दिखाऊंगे देखिए एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, वारा, तेरा, चुदा, पंदर, सोल, सत्रा, ठारा 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 और यह टोटल 30 तो यह मैंने तीस फंदे डाल लिए हैं अब क्या करेंगे एक रोह हम साधा लगाएंगे इस तरीके से देखिए एक रोह हम साधा ही लगाएंगे ऐसे ही लगाते जाएंगे ऐसे अपनी तरफ की बनाई हम करते जाएंगे और सभी फंदों को इसी तरीके से बना लेती हैं इसमें क्या करेंगे ? कोई फंदा हम गठाएंगे नहीं कोई बढ़ाएंगे नहीं, सिर्प जो हमने फंदे डाले हैं इसमें सिलाई में उन्ही फंदों को इसी तरीकी से बना लेंगे तो यह रोक में ज़ञा लेती हूं फिर मैं आपको दिखाती me तो देखिए एक रो मैंने लगा ली है आपको दिख रही होगी अब क्या करेंगे इधर की साइट से हम सभी फंदों को बनाते जाएंगे यह एक पना हम उतारेंगे सौरी पहला फंदा उतारेंगे दूसरे फंदे से बनाना इस्टाइट करेंगे और यानि आदा फंदे हम बना लेते हैं आदे फंदे हम बना लेते हैं, देखिए इसमें तुम्हें आदे फंदे बनाऊंगी मगर तुम 40 फंदे का आप बनाना चाहती है तो भी नीचे की साइट में हम 15 फंदे छोड़ेंगे और यह 30 हैं, तो आदा तो वैसे ही हो गया अब यहां से देखिए कितने फंदे टोटल इसमें बाखिए हैं एक, दो, तीन, एक, चार, पाम, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा दो फंदे हमने एस्टेर बुल लिये हैं, उन्हें भी निकाल देती हैं अब देखिए यह मैं 12 फंदों की डिजान आपको बताऊंगी इसलिए हम इस वाले दागे को इधर की साथ में कर देते हैं अब हम नीला कलर लगाके दिखाऊंगे मैं आपको देखिए इस तरीके से सलाई को अंदर डालेंगे और बनाना शुरू कर देएंगे देखिए यानि 12 फंदा हमें इसी से बनाना है तीन फंदा हम नीचे की तरफ में छूड़ देंगे देखिए यह बारा फंदा हो गए हमारे दो ती एक दो तीन चार पांच छे चे दुनी बारा यह तीन फंदे हमने छोड़ दिये यहीं से अपने धागे को अपनी तरफ यानि सीधी तरफ ले लेंगे और जैसे हमने सीधी तरफ से बनाए है वैसे ही हम यानि सोरी उल्टी तरफ से बनाए है वैसे ही सीधी तरफ को बनाएंगे जैसे कलर से बनाए है वैसे ही कलर बनाएंगे चैंज नहीं करेंगे सीधी तरफ से देखो मेरे पास कमेंट आया थी ये पेड़ वाला आशन पतियों वाला आशन हमें फिर से बता दो तो देखिये अब क्या करएंगे इदर की साथ से हमें क्या करना हैं सीधी तरफ से इस वाले धागे को हम इसके उपर रखेंगे और इस वाले यानि नीले कलर को हम पीछे की तरफ निकाल देंगे, यहां से जैसे हमारे फंदे हैं वैसे बना लेते हैं, देखिए इसी तरीके से बनाना है बस, देखिए इसमें इधर की साइट में हमें क्या करना है लास्ट वाले फंदे का, वो मैं आपको एक वार फिर से बता देती हूं लास्ट वाला फंदा हम देखिए सीधा लेंगे दागे को इधर की साइट में करेंगे सिलाई को इस तरीके से जालेंगे और उपर से दागा जालके इस तरीके से सीधा लेंगे इधर की साइट से हमें आपको मैंने बताया था कि यह उतारना है बस अब देखिए हम क्या करेंगे देखिए अब यहां से यह मैं कलर चेंज कर रही हूँ इस वाले दागे को हम पीछे की तरफ निकाल देते हैं यहां से देखिए मैंने दूफंदे नहीं बनाए है यहां से अब ब्लेक कलर लगाएंगे इस तरीके से यह दो फंदे हमने ब्लेक कलर से लिए हुए है देखिए अब क्या करेंगे जो हमने नीले कलर से बनाए थे देखो उसमें से हम दो फंदे लाश्ट में पहले हमने तीन फंदे छोड़े थे अब की बार में हम चार फंदे छोड़ देंगे देखिए इस तरीके से टुकड़े हो जाती हैं साड़ी के तो इस तरीके से अंदर रख के और अंटे लगा देते हैं देखिए ऐसे अब ये दो छोड़ दिए अब की बार में देखिए मैं आपको अच्छे से और समझा देती हूँ देखिए अब मैंने अब की बार में ये बलेक कलर लगाया है दूसरी बार में हम क्या करेंगे इन बलेक कलर की बार ये लीला कलर लगाएंगे यहां से फिर काला फिर नीला फिर काला फिर नीला तीन फंदे हम यहाँ पे फिट से चोड़ेंगे और इसी तरीके से हमारी आदी कली बन के तयार हो जाएगी तो पहले आदी कली बना लेते हैं फिर मैं आपको दिखाती हूँ आपकी समझ में अच्छे से आ जाएगा तो देखेए आप देख रहे हैं मैंने 2-2 फंदे बढ़ाकर इस तरीके से देखो ये 2-2 फंदे गठाई थे देखो और ये 12 फंदे मैंने कोई फंदा नहीं गठाया इसमें से 2-2 करके ये 12 फंदे हमारे इसमें रहेंगे और जैसे ही इधर की साइट में हम दो दो करके तो देखिए मैंने इस तरीके से यहां पर ये तीन फंदे मैंने कोई कलर चैंज नहीं किया इधर की साइट भी तीन फंदे मैंने छोड़े हैं और इधर की साइट भी तीन फंदे छोड़े हैं अब क्या करेंगे इन कलर को हम यह क्रोप सीधी तरफ से हमें सभी फन्दों को एक कलर से ही बुनना है देखिए सभी फन्दों को बुनेंगे यह मैंने इधर की साइट से एक रोप लगा ली है इधर की साइट से लगा लेंगे फिर मैं आपको दिखाती तो देखिए एक रो मैंने लगा ली है आपको दिख रही होगी अब यह मेरी आधी कली बन के तयार हो गई है अब मैं इधर की साइट से आपको बताऊंगी कैसे बुनना है देखिए यह पहला पलंदा हम उतारेंगे उतार लिया मैंने दो फंदे बनाएंगे यानि यह मैंने दो फंदे बना लिये एक फंदा उतार लिया अब हम क्या करेंगे इस बाले दागे को पीछे की तरफ निकालेंगे और इस यहां से नीले कलर से बनाना शुरू करेंगे कितने फंदे बनाएंगे बारा फंदे पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और यह बारा देखिए यह बारा फंदे मैंने बना लिये हैं आपको दिख रहे होंगे पहली रो में हमारे बारा फंदे यहीं तक है फिर से हम कारे कलर के बनाएंगे फिर से नीले फिर से कारे ऐसे ही हम जैसे आप देखिए आदी कली में तो हमने इस तरीके से फंदे गठाएते अपकी बार में इधर की साथ से हम बंदे बढ़ाएंगी नीचे की तरफ तो थोड़ा सा बना कर मैं आपको दिखाऊंगी फिर आपकी समझ में आ जाएगा अच्छे से कि इस तरीके से पूरी कली हुई है तो ये देखिए नेले कलर से हमने बना लिया एक बार मैं आपको फिर से बता देती हूँ ताकि आपकी अच्छे से समझ में आ जाए मैं इस वाले डोर्मेट को दूसरी वीडियो में बना रही हूँ एक वीडियो मेरी पहले से डली हुई है रमाचवान के चैनल पर अब देखिए इस दागे को हम जैसे रखते थे वैसे ही रखेंगे इसके पीछे की तरफ निकाल देंगे अब यहां से दो फंदे बनाएंगे ये दो फंदे बना लिए पीछे की तरफ दागा करेंगे और सीधा फंदा ले लेंगे देखिए, अब क्या करेंगे हम, एक फंदा उतारेंगे, दो फंदे बनाएंगे, एक, दो, दो फंदे बना लिए, दो फंदे हम लीले कलर के बनाएंगे, ये दो फंदे बना लिए, अब हम इस वाले डागे को पीछे की तरप करेंगे, बलेक कलर से बनाना शुरू कर देंगे ऐसे देखिए देखिए अब ये दो फंदे हम यहां से बढ़ाएंगे एक और ये दो तभी तो हमारे ये बारा फंदे होंगे क्योंकि हमारे यहां पाँच फंदे हो गए तो देखिए आपको इधर की साइट से दिखाती हूँ सीधी तरफ इसी तरीके से हम यहां तक आ जाएंगे तो हमारी पूरी कली हो जाएगी तो मैं सारा डोर मैट बना लेती हूँ फिर मैं आपको अच्छे से समझाओंगी आपकी अच्छे से समझ में आ जाएगा कि इसमें कैसे कहां से किस तरीके से बनाया है तो देखिए मैं बना लेती हूँ फिर मैं आपको बताती हूँ देखिए मैंने इस डोर मैट को पूरा बना लिया है थोड़ी आदी कली यह बाकी है मैं आपको से समझाऊंगी कि इस तरीके से मैंने ये बनाया है देखिए मैंने यहां से फंदे डाले हुए थे फिर इस वाली कली को देखो मैं सीधी करके दिखाऊंगा आपको ये कली मैंने दोनों तरफ से ये फंदे छोड़ते दोदो करके फिर मैं एक साधा रू लगाई थ फिर यहां से मैंने दो दो करके बढ़ाए थे इधर की साइक में तो यह मेरी कली पूरी बनके तयार हो गई इस तरीके से दूसरी कली जा लेंगे तो इस तरीके से एक और कली बनके तयार होगी आपको दीख रही होगी अब देखिए मैंने इसी तरीके से यह 6 कली यानि 8 कली बना ली है एक दो तीन चार पांच चैसाथ आठ आठी कली मैं आपको बना कर दिखाती हूं देखिए मैं इसे आपको सीधा करके दिखाऊंगे फिर आपको समझ में आएगा अच्छे से देखो अब यहां से मैंने यह दो दो करके फंदे बढ़ाए हैं थोड़ा सा देखो मैं आपको फिर से बढ़ा कर बता रही हूं देखिए मैं आपको फिर से समझा रही हूं एक फंदा हम उतारेंगे दूसरे फंदे से बनाना शुरू करेंगे इस तरीके से से देखिए मैंने फंदे बना लिए दो फंदे हम इसमें से बनाएंगे इस वाले कलर को हम यानि सीधी तरफ कर देते हैं अब अपने इस वाले कलर से बनाना है शुरू करेंगे क्योंकि नीला कलर मेरन खतम होया है ऐसे एक, दो, तीन, चार, पांच साथ आठ नो और एक, तस ग्यारा और ये बारा अब यहां से जैसे हमने फंदा उल्टी तरफ से बनाई है वैसे ही यहां से बनाएंगे देखिए आपकी अच्छे से समझ में आ रहा होगा देखो तो अब मैं पूरे फंदों को बना लेती हूँ फिर मैं आपको देखाती हूँ तो देखिए करेंगे यहां तक मेरी ये पूरी कली बन के तयार हो गई है तो अब क्या करेंगे अब हम फंदे साल्टे को इसी कलर से बनाएंगे इस तरीके से कर दोनों तरब से दो रुफ THIS तरीके से एक इधर की सैट से और एक उधर कि सैट से सीधी तरब से बना लेते हैं फिर मैं आपको देखिए दिखाऊंगी है यह मैने सभी 12 को मैंने इस से बना-लिया है देखो अब यह तीन फंदे हैं तो इन्हें भी हम इसी कलर से बनाएंगे देखिए अब हम क्या करेंगे सीधी तरफ से एक रो और ले जाएंगे यहां से फिर मैं आपको दिखाती हूं कैसे उतारेंगे यह देखिए दोनों कलर हम अचा देते हैं और इसमें नोट भी लगा देते हैं दोनों में यह नोट लगा कर मैंने दागे को कट कर दिया अब क्या करेंगे अमने आपको उतार के दिखाऊंगे इस तरीके से हम उतारेंगे देखिए यह जवल फंदा लेंगे और एक कर देंगे फिर से जवल लेंगे और फिर से उतार देंगे देखो बंद करेंगे एक-एक करके इसी तरीके से सभी फंदों को हम बंद कर देते हैं ऐसे ही सभी फंदों को बंद करेंगे तूइस तरीके से सभी फन्नों को हम बंद कर देते हैं यह तीसरा धागा भी कट कर देते हैं कि और नॉट लगा देते हैं इस सभी को हम हठा देते हैं, देखिए, हमें आपको डूर मेट बचा कर दिखाती हम, यह हम उल्की तरप से बचा रहे हैं, अब इसकी सिलाई करेंगे हम, देखिए कितना प्यारा बनकी आया है यह, तो मैं आपको सिल्के दिखाऊंगी, पहले इसमें नोट लगाएंगे, इस दखाएंगे, इस तरहएंगे, यह जत्त टिखाते हाँ हम, मैं आपको सिल्के तेखाती हूं, मैं इे बड़ी स्वी तरह शुए हूँ है, मैं आपको सिल्के दिखाती हूं, नि भाद बड़ी यह हम दबने मियं दवल, दिखा ही हम तो देखिए मैंने यहां से यहां तक सिलिया है आपको दिख रहा हुगा अब क्या करेंगे अब यह सभी फंदों को हम इसमें सुई में डालेंगे इस तरीके से इसी तरीके से गोड़ गोड़ फंदों को सभी को हम डाल लेंगे इसमें हम कोई नोट नहीं लगाएंगे देखिए मैंने सभी फंदों को इस तरीके से सुई में जाल के निकाल दिया है देखो अब क्या करेंगे अब इसे हम आराम से खीचेंगे देखो सभी हमारा देखो यह बंद हो गया यह जाल था वह बंद हो गया अब इसे हम यहाँ पे दो से तीन बार तक सिल देएंगे ऐसे नोट भी लगा देते हैं साथ ही साथ आराम से बंद हो जाता है यह देखिए कितना आराम से बंद हो गया यह तो यह मेरा डूर मैट की सिलाई होके तैयार है अब धागे को हम कट कर देते हैं यहाँ पे एक बार और नोट लगा देते हैं धागे को हम कट कर देते हैं आपको दिख रहा है यह मेरा उल्ती तरफ से देखो इसलगे तयाः है यह दूर मैट सीधी तरफ आपको पता भी नहीं चल रहा होगा कि कहां पर और कैसे यह दूर मैट बनके तैयार है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें दोस्तों के साथ सेयर करें अगली वीडियो के साथ मिलेगे तब तक के लिए बाई